वेलकुम बैक तो माई चैनल बर्षा बीटी लाइश्टाइल तो फ्रन केसे याँ और सब वह दिन से वीडियो नहीं लाए हैं आज वीडियो लाए है वीडियो लाए है और या लुप का रोजो का तियार आ रहा है और वो लोग बहुत मज़े से तियार मनाते हैं ऊसमें मेकक बगरा होते हैं और फेसल गखर होते हैं लेकिन अगस्तर हो गाओं में ज्यादाते हैं चुटी में गाओं चले कि याटे लाइं तो जाफे तो पाला नहीं है तो कैसे हम हो मेरी कि इसे मेरी है 벌써 खोलो करेंगे तियोहर मनाें.. तो ऐसे ही वीटिका बहुत सारा वीडियो मैं देती हूँ तो मैं जो मेरा मुझ तबेक खराब वह था ना मेरा फेस में भी बिगड़ गया फेस पूरा तो यह तो बाहर लगाएंगे अंदर भी हम टीटमेंट करेंगे यह बहुत ही अच्छा काम देता है और आप कर सकते हैं म हम खुद कर सकते हैं इसी वाज़े से हम विडियो शुरी करते हैं तो फ्रेंट देखिए बैक बनाने के लिए छुटा सक काच का बाव लिजिए कटोरी मतलब कटो लिजिए उसमें एक चमाज बेस्टन डाली बेस्टन क्या करेगा हमारा फेस को क्लीन करेगा और यह जो पे कम मुल्तादी मीते हमार फेस को टाइट करेगा काफी पावडर पुरा ब्राइटनेश ग्लो लाएंगा और कड लिजिए आधी जो हमारे फेस को टाइट करने के साथ ग्लो करेगा दो चामुज लिजिए अच्छी तरह से उसको मिला लिजिए थोड़ा से एक चाम्मोच रो जब आप साधी करेंगे तभी यह प्याक लगा सकते हैं रेगुलर लगा सकते हैं हथे में दो बार लगा सकते हैं हथे में चार बार लगा सकते हैं कम से कम एक बार तो लगाना चाहिए बिल्कुल नहीं लगाए तो कैसे होगा नहीं होगा न तो फिर जरूर यह प्याक तो इसलिह हम यह दिखिए लगाने का तरीका पहले पूरा साप किजिए इने साप कर के आगे हैं तो फेस को जब लगाएंगे उपर के तरब लगाएंगे और मैं एक चीज बार-बार बोलती हूं जो पैक लगाएंगे जो भी पैक लगाएंगे उसको पूरा शुकने महाद दीजेगा 50 पर्षन गिला होगा तभी आप उसको उतार दीजे रिमॉप कर दीजे पूरा आप सुखने के लिए छोड़ देंगे तो हम आपको जल्दी रिंकल सा जाएगा कि थोड़ा तब खराब के बज़े से अच्छी तरह बोल नहीं पाते हैं देखिए छोटे बच्चे भी लगा सकते हैं मेरे बैट्टे को भी मैं लगा रही हूँ इसलिए देखि मेरा 50 पर्शन सुख गया है तो अभी मैं वास कर गाते हूँ देखिए वास करने के बाद कितना फेस प्रा ब्राइड ग्लोइंग स्कीड दे रहा है आप दे सकते हैं तो फ्रेंड ज़रूर ये ट्राय किजिए रेगुलर मसिज में आपको टाइम नहीं है तो ह झाल झाल